Global Investors Summit में PM बोले अपका विकास मेरी जिम्मेदारी 6 साल में अपने डंके की चोट पर अपनी पहचान बदली मोधी लखनओ प्रधानमंत्री नेंद्र मोधी ने शुकरवार को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनओ में देश दुनिया से आये 10,000 निवेशकों के सामने राज्य में हुए वदलावों की तस्वीर रखी मोधी ने यूपी के वनारस से सांसत के तर पर निवेशकों का स्वागत किया और कहा कि यूपी का विकास मेरी जिम्मेदारी है मोधी ने कहा कि एक दौर था जव हर कोई यूपी से उम्मीद छोड़ चुका था लेकिन पिछले 5-6 सालों में यूपी ने डंके की चोट पर अपनी पहचान वली है एक तरफ डवल इंजन सरकार का इरादा, दुसरी और संभावनाओं से भरा प्रदेश इससे वेहतर पार्टनर नहीं मिल सकता, निवेशकों को इस मौके को गवाना नहीं चाहिए मोदी ने वंदावन योजना में आयोजित तीन दिवसिय यूपी ग्लोव इन्वेस्ट समिट की शुरूआत की इससे पहले पी-म ने वा लगी ओधध्योगिक प्रदर्शनी का भी दौरा किया प्रधानमंत्री ने कहा कि असीम सामत्थत होने के बाद उत्तर प्रदेश के साथ कुछ वाते जुर गई थी कि जसका विकास मुश्किल है कानून व्यवस्था सुधर नहीं सकती एक वीमारू राज्य के पहचान के साथ ही यहां हजारों करोड के घोटाले होते थे आज सुशासन वेहतर कानून व्यवस्था शाती स्थिर्ता यूपी की पहचान वन चुकी है भारत दुनिया के लिए ड्राइफ स्योट है तो आज यूपी भारत के ग्रोध को ड्राइफ करने वाला ने कृत्व दे रहा है अब यह आशा उमीद का केंद्र बन चुका है हर नागरिक ज्यादा से ज्यादा विकास होते देखना चाहता है टी आर एंडी आ एंजी एंडी एंडी डबल्यू यूएस दाओधी बोहरा मुसलिम कौन है जिन से मिल रहे मोधी दाओधी बेहरा मुसलिमों से मिल क्या 75,000 करोर रिलिंस समूजियो रिटेल वशे उज में चार सालों में निवेश करेगा हजर करोर सिमेंट मैटल, फाइनेसन के क्षेत्र में कुमार मंगलम विरला गूप लगाएगा 25 एन चंद्रशे खरन एथर इंडिया के जरिये यूपी का हर हिस एथर कनेक्टिविटी से जुडेगा नॉइडा एथर पोर्ट के फर्स कार्गो हब बनाएंगे सुनीर वचानी, डिक्सन टेक्नोलोजी नॉइड में सबसे बड़ी रेफ्रिजरेट निर्मान एकाई लगा रही है 1.2 अप Global Investors Summit के दौरान प्रदर्शनी का दौरा करते पीम मोधी, मिलियन यूनिट सालान निर्मान पीम ने कहा देश की गती का आइना बन चुकी है वंदे भारत ट्रेरिन NBT, मुंबई महराश्ट्रु के दौरे पर पहुंचे प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ने मुंबई से सोलापूर और शिर्दी तक वंदे भारत ट्रेनों को हरी जंडी दिखाई इस दौरान उन्होंने कहा कि इस साल के बजट ने मध्यम वर्ग को मजबूती दी है और UPA के कार्यकाल के मुकाबले ज्यादा राहत दी है उन्होंने कहा चाहे सेलरीड क्लास हो या फिर व्यापार कारोबार से कमाने वाला मध्यम वर्ग दोनों को इस बजट ने खुश किया है PM ने कहा वंदे भारत ट्रेन भारत की गती और पैमाने का प्रतिबिम्ध हैं वंदे भारत मुंबई और सोलापूर के बीच 455 किलोमीटर की दूरी 6 गंटे 30 मिनिट में तै करेगी इस से एक गंटे की बचत होगी मुंबई साइनगर शिर्डी वंदे भारत को 343 किलोमीटर की दूरी तै करने में 5 गंटे 25 मिनिट का अब ग्लूबल इन्वेस्टिस समिट के दौरान प्रदर्शनी का दौरा करते PM मोधी समय लगेगा प्रथान मंतरी ने मुंबई साइनगर शिर्डी वंदे भारत ट्रेन के क्रू मेंबर्स और कोच के अंदर बच्चों से बात चीत की उन्होंने कहा कि नई वंदे भारत ट्रेनों से शिर्डी, नासिक, त्रयम, केश्वर और पंच्वर्टी जैसे पवित्र स्थानों की यात्रा आसान हो जाएगी जिससे परेटन बताते होए उन्होंने कहा कि अभी एक्स्प्रेस से कनेक्ट हो चुके हैं के साथ साथ तीर ध्यात्रा को भी बढ़ावा मिलेगा वंदे भारत ट्रेन के आज के भारत की उन्नत तस्वीर तक 10 ऐसी ट्रेन देश भर में चलनी शुरू हो चुकी हैं तथा आज देश के 17 राज्यों के 108 जिले वंदे भारत